हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 का एट्थ लेसन पढ़ने वाले हैं। इसके अंदर में हम बात करेंगे मध्यकालीन इतिहास-लेखन की पश्चिमी विचारधारा के बारे में। इस लेसन को हम दो पार्ट में कवर करेंगे। तो जो हमारा वीडियो रहेगा ये हमारा फर्स्ट पार्ट। फर्स्ट पार्ट के अंदर में हम ईसाई इतिहास-लेखन के बारे में बात करेंगे। हमारा जो आने वाला वीडियो रहेगा सेकंड पार्ट, जिसके अंदर हम बात करेंगे मध्ययुगीन यूरोप में कुछ महत्वपूर्ण इतिहासकार और उनके कार्यों के बारे में। दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है और अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन भी बनकर आता है इस लेसन का, ईसाई इतिहास-लेखन से रिलेटेड। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में आज का जो हमारा टॉपिक है उसको कवर करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें ईसाई इतिहास-लेखन के बारे में, तो कॉन्सेप्ट क्या था ईसाई इतिहास-लेखन? तो जो भी इतिहासकार हुए मध्यकालीन यूरोप के अंदर में उस टाइम पीरियड, तो उस टाइम पीरियड के अंदर में ईसाई धर्म के प्रति जो झुकाव था उनका, ईसाई धर्म का जो बोलबाला था, लोगों तक किस तरीके से ईसाई धर्म को पहुंचाया जा सके, जो भी घटनाएं ईसाई धर्म के अंदर में घटित हुई, जो भी कालक्रमबद्ध नहीं है, किस तरीके से ईसाई धर्म को सरल तरीके से लोगों तक पहुंचाया जाए, इस मोटिव के साथ में ईसाई इतिहास-लेखन की शुरुआत की जाती है। ईसाई इतिहास-लेखन को हम चर्च इतिहास-लेखन के नाम से भी जानते हैं। चर्च इतिहास-लेखन के नाम से क्यों जानते हैं? क्योंकि चर्च के अंदर में रहने वाले जो लोग थे, जो पादरी थे, जो ईसाई धर्म से जुड़े हुए लोग थे, उनके द्वारा ही ईसाई इतिहास-लेखन किया जा रहा था। मेन मोटिव क्या था, उद्देश्य क्या था ईसाई इतिहास-लेखन का, कि सार्वभौमिक विस्तृत रूप से ऐतिहासिक घटनाओं को क्रम क्रमानुसार लिपिबद्ध करना। जो भी घटनाएं घटी हैं सही तरीके से एकदम डिटेल में ऐतिहासिक घटनाओं को कवर करना, उसको क्रमबद्ध तरीके से एकदम सीरियल वाइज तरीके से, ठीक है, कालम कर कालक्रम अनुसार जो भी घटनाएं घटी है, जिस टाइम पीरियड में घटी है, उसको काल क्रम के अनुसार उसको ढाल कर लोगों तक पहुंचाना, इसके लिए इस मोटिव के साथ में ईसाई इतिहास-लेखन की शुरुआत की जाती है। ईसाई इतिहासकारों के द्वारा ये मानना था कि जो बाइबल, जो उनकी पवित्र पुस्तक है, उसके अंदर में जो भी घटनाएं हैं वो कालक्रम के अनुसार नहीं, क्रमबद्ध नहीं है, जिसके कारण से उन्होंने इसका प्रपोजल लेकर आए कि हमें ये करना चाहिए। उसे काल, कल, कालक्रम के अनुसार प्राचीन इतिहास से जोड़ना चाहते थे। जो भी घटना जिस तरीके से घटी है, जिस टाइम फ्रेम के अंदर में घटी है, कालक्रम क्या है उसका, उसके अनुसार उसको दिखाना चाहते हैं, जिससे ईसा का जो ईसा से पूर्व जो एक इतिहास है ना, प्रॉपर डिटेल, ईसा के जन्म के बाद, ईसा के जन्म से पहले का जो प्रॉपर एक इतिहास है, जो हिस्ट्री है, जो भी घटनाएं घटी हैं उसके अंदर में, जो भी चीज़ें जो भी चीज़ें हुई हैं, जिस क्रम में हुई हैं, उसको उस तरीके से उसको देखा जा सके, लोगों तक पहुंचा। ईसाई धर्म के मुताबिक ब्रह्मांड में होने वाली हर घटना के पीछे ईश्वर शक्ति है, ये भी माना गया। साथ ही साथ ईसाई इतिहास-लेखन की परंपराओं के अंदर में घटनाओं को उसे उस रूप में नहीं देखा गया जिस रूप में वो घटित हुई है, बल्कि ये माना गया कि जितने भी घटनाएं घट रही हैं वो एक देवीय आवरण पहनाकर ईश्वरीय इच्छा के रूप में उसको प्रस्तुत। जैसे जो भी घटना घटी, किसी का मकान गिर गया, तो मकान गिरने का रीजन ये नहीं माना गया कि नींव कमजोर थी, बेस जो उसका था वो मजबूत नहीं था, जबकि ये माना गया कि देवीय आवरण मतलब वो जो घटना घटी है ना, कहीं ना कहीं एक भगवान की इच्छा थी, भगवान चाहते थे कि मकान गिरे, वो इस तरीके से उसको प्रस्तुत किया गया। ठीक है, तो जितनी भी घटनाएं घटी उसको देवीय रूप में उसको देखा जाने लगा। तो ये ईसाई इतिहास-लेखन झुकाव हमें देखने के लिए।
ईसाई इतिहास लेखन के अंदर में जितने भी इतिहासकार हुए, जितने भी लेखक हुए, सभी का झुकाव कहीं ना कहीं ईसाई धर्म के प्रति, पूरा जो बोलबाला था ना, एक तरह से मतलब बायस्ड होकर ईसाई धर्म के अंदर में जो चीज़ें बोली गई उसको प्रमोट करते हुए लिखने की कोशिश की। चलिए इसको थोड़ा सा डिटेल में कवर करते हैं, क्योंकि क्वेश्चन जो आपका बनकर आएगा ना, क्वेश्चन यही रहेगा कि ईसाई इतिहास के अंदर में किस तरीके से प्रस्तुत किया गया, क्या चीज़ें थी, तो आपको डिटेल में आपको बताना होगा। और नॉर्मल सी बात यहाँ पे आती है कि ईसाई इतिहास लेखकों के द्वारा ईसाई धर्म को प्रमोट किया गया कि क्या चीज़ें कैसे वहाँ पे सर्वोपरि माना गया ईसाई धर्म को, और उसी के इर्द गिर्द पूरा इतिहास लेखन किया गया। इस ईसाई इतिहास लेखन के अंदर में जो पहले लेखक के तौर पे जाना जाता है जूलियस एफिकनस करके नाम के लेखक होते हैं, जिनको श्रेय दिया जाता है ईसाई इतिहास लेखन के अंदर पहले लेखक के तौर। इनकी पांच खंडों की पुस्तक थी जिसका नाम हम कहते हैं क्रोनोग्राफिया करके उनकी पुस्तक का नाम, जिसको तिथि क्रमानुसार वृत्तांत की पहली रचना मानी जाती है। कि किस तरीके से डेट वाइज ना प्रॉपर वाइज उसको मेंशन किया गया, उसको उस हिसाब से डेट वाइज लिखा गया, उसके लिए इनकी पहली पुस्तक मानी जाती है। एफिकिनस का मानना था, विश्वास था कि यीशु मसीह के वर्ष 500 वर्षों के बाद ही संसार का विनाश हो जाएगा। जैसे जन्म हुआ, जैसे मृत्यु हुआ, उनके 500 वर्षों तक ही संसार चलेगा, उनका ये मानना था एफिकिनस का। यहाँ इनके नाम के स्पेलिंग में थोड़ा सा डिफरेंस मिलेगा आपको कई जगह पे, तो आप उसको करेक्ट कीजिएगा अपने बुक से या फिर गूगल से आप एक बार जरूर करेक्ट कीजिएगा, ठीक है। उसको हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे उनका ये मानना था कि 500 वर्षों तक ही संसार का रहेगा, उसके बाद वहाँ पे संसार का विनाश हो जाएगा, ये उनका मानना था। ईसाई इतिहास लेखन के अंदर में यीशु मसीह और बाइबल की अहम भूमिका थी। देखो अभी जब ईसाई धर्म की बात करते हैं तो ईसाई धर्म के अंदर में जो सर्वोपरि व्यक्ति है, जिसकी पूजा की जाती है, जिसको माना जाता है, जिसको भगवान की उपाधि दी गई है, वो यीशु मसीह को मानते हैं और उनकी जो पवित्र पुस्तक उसको बाइबल को मानते हैं, ठीक है। तो दो लोगों के बीच में जो जो दो सेंटर ऑफ पॉइंट है ना पूरा लेखन का, ठीक है, वो दो जगह ही रहता है, यीशु मसीह और बाइबल के इर्द गिर्द ही पूरा इतिहास लेखन घूमता है। बाइबल के अंदर में क्या चीज़ें बोली गई हैं, किस तरीके से घटना घटी है, किस तरीके से किस चीज़ को प्रस्तुत करना है, कौन सी घटना का रेफरेंस किस प्रकार से है, उसको देने की कोशिश की गई। यीशु मसीह के जीवन में किस तरह से क्या चीज़ें हुई, किस तरीके से लोगों के लिए उन्होंने कार्य किया, उनकी विचारधारा किस तरह की थी, लोगों तक किस तरह से पहुंचाया जा सकता है, तो इस तरीके से दोनों सेंटर ऑफ पॉइंट के तौर पे यीशु मसीह और बाइबल ही ईसाई इतिहास लेखन के अंदर में रहते हैं। क्वेश्चन अगर आपका बन के आ जाए ना कि चर्च इतिहास लेखन क्या है, तो भी आपको इसी टॉपिक को डिफाइन करना है, क्योंकि चर्च इतिहास लेखन और ईसाई इतिहास लेखन दोनों सेम रहने वाली है। ईसाई इतिहास लेखन के अंदर में तथ्यों को सही विभाजन, सतत क्रमबद्धता, दिन, काल आदि से जुड़े तथ्यों को शामिल किया गया। किस तरीके से क्या चीजें घटी हैं, किस तरीके से उसको विभाजन किया जाए, सतत क्रमबद्ध मतलब जो पहले घटना ये घटी फिर उसके बाद ये घटी, और निरंतर किस तरीके से घटती चली घटना और कौन से टाइम पीरियड के अंदर में घटी घटी, काल क्या था, दिन क्या था, प्रॉपर तरीके से तथ्य किस प्रकार से उसको शामिल करके यहाँ पे लिखने की कोशिश की। इसका मेन रीजन क्या था उसको हम आगे थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। और हमारे जो धर्म है, जैसे हिंदू धर्म की बात करें या किसी और धर्म की बात करें, तो वहाँ पे कमी क्या आती है उसको भी यहाँ पे हम समझेंगे। ईसाई इतिहास के अंदर में एक हार्ट एक हार्ट ऑटो ऑफ फेंसिंग ने धार्मिक संकल्पना को स्वीकार किया।
और ईसा मसीह के जीवन पर अपनी रचनाओं को केंद्रीय महत्व दिया। जितने भी इतिहासकार देखोगे, जैसे एकहार्ट की अगर आप बात करो तो उनके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई जिसके अंदर में धार्मिक संकल्पना को स्वीकार करते हुए ईसा मसीह को केंद्रीय महत्व, सेंटर ऑफ पॉइंट के तौर पे ना ईसा मसीह को लेके चले कि ये मेन पॉइंट है, इन्हीं के इर्द गिर्द में पूरा इतिहास लेखन लिखा जाना चाहिए। अब देखो ईसाई इतिहास लेखन के अंदर में ना ये चीज़ें क्यों की गई, जिससे ना अगर आप ईसाई इतिहास लेखन को पढ़ोगे, जब यहाँ पे रेवोल्यूशन का कार्य शुरू हुआ यूरोप के अंदर में, जब वहाँ पे ईसाई धर्म को मान्यता मिली कि हम ईसाई धर्म को अपनाएंगे, राज धर्म के तौर पे ईसाई धर्म को माना जाने लगा। इसका मेन रीजन क्या था कि ईसाई धर्म की जो विचारधारा थी ना, उससे लोग बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रहे थे, ठीक है। और जो शासक था ना उसको डर था कि कहीं मेरा तख्ता पलट ना हो जाए, लोग कहीं मेरे <coughs> तख्ता पलट ना कर दे, तो जिसके कारण से उन्होंने ईसाई धर्म को अपनाने की घोषणा करी, ठीक है, ईसाई धर्म को लागू किया अपने देश के अंदर। अब यहाँ पे एक चीज़ ये आता है ना कि ईसाई धर्म के अंदर में जो चीज़ें बोली गई थी, जो चीज़ें दिखाई गई थी, वो इतना ईजी नहीं था कि हर व्यक्ति तक पहुँच सके। सारा जो भी लोग एक एक जगह पे रहने वाले, एक जगह एक जगह एक, एक गांव, एक शहर, एक राज्य के अंदर में रहने वाले लोग सभी तो एजुकेटेड नहीं है, सभी का जो आ, मतलब माइंड है वो एक जैसा नहीं है, ठीक है, सभी लोग एक जैसे अडॉप्ट नहीं कर सकते, चीज़ों को समझ नहीं सकते, देख नहीं सकते, आ, पता नहीं चल सकता सबको। तो उसके लिए क्या किया गया कि भैया व्यक्ति की टू व्यक्ति इतना इजी करके लोगों तक पहुंचाया जाए जिससे सभी लोग ईसाई धर्म की विचारधारा को समझ सके, बाइबल को समझ सके, यीशु मसीह की क्या जीवन था, किस तरह की उनकी रचनाएं थी, किस तरह से उनके जीवन के अंदर में घटनाएं घटी, उसको समझ सके, उसको अपना सके, उसको लेकर यहाँ पे ईसाई धर्म का काम किया जाने लगा। अगर आप हिंदू धर्म के अंदर में देखोगे तो हमारे जो ग्रंथ है, जो पौराणिक ग्रंथ है, वो आपको ज़्यादातर संस्कृत भाषा में मिलेंगे, देवनागरिक भाषा में लिखेंगे मिलेंगे। और आज का जो समय, जो यूथ है ना, वो सही से हिंदी नहीं पढ़ना जानता, देवनागरिक पढ़ना नहीं जानता, ठीक है, संस्कृत पढ़ना नहीं जानता, तो हमारे ग्रंथ के बारे में या हमारे जो कल्चर उसके बारे में कहाँ से उसको नॉलेज होगा। तो यहाँ पे ईसाई धर्म के अंदर में जो सेंटर ऑफ पॉइंट था ना, ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार विस्तार करना, ये मेन सेंटर ऑफ पॉइंट के साथ में आगे बढ़ा गया और उसके इर्द गिर्द में ईसाई धर्म का बोलबाला किया गया अपने लेखकों के अंदर में, ईसाई धर्म को प्रमोट करने की कोशिश की गई अपने लेखकों के अंदर में। ये चीज़ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, ईसाई इतिहासकारों ने लगभग सभी क्षेत्रों के अंदर में इतिहास लेखन का कार्य किया। ईसाई इतिहासकारों का मुख्य उद्देश्य इस समय पे समस्त ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमानुसार लिपिबद्ध करना था। जो भी घटनाएं घटी उसको सही तरीके से क्रमानुसार लिपिबद्ध तरीके से उसको लिखा जाए। ईसाई इतिहासकारों ने ईसा मसीह के जीवन को भी अपनी रचनाओं में महत्वपूर्ण स्थान दिया। अधिकांश इतिहास लेखन इर्द उनके ईसा मसीह के इर्द गिर्द ही देखने के लिए आपको मिल जाएंगी। इतिहासकारों ने अपने लेखों में ईसा मसीह को केंद्रीय स्थान प्रदान किया, सेंटर ऑफ पॉइंट के तौर पर ईसा मसीह को लेके चलते हैं। प्रारंभिक ईसाई इतिहासकारों द्वारा जो भी लेखन कार्य हुआ वो धार्मिक आधार पर किया गया, ठीक है। जैसे आज के समय में देखोगे कोई समाज के अंदर में गरीबी को लिखता है, कोई किसानों के ऊपर में लिखता है, ठीक है, कोई पुलिस के ऊपर में लिखता है, तो अलग अलग सेंटर ऑफ राइटिंग के पॉइंट्स है ना, पर ईसाई इतिहास लेखन के अंदर में धार्मिक नजरिए से ही लिखा जाना स्टार्ट हुआ। धारणा, जो घटनाएं घटित थी वह मानवीय क्रियाओं की परिणाम ना होकर देवीय इच्छा शक्ति का परिणाम थे, ये माना गया।
जितने भी ईसाई इतिहास लेखन के अंदर में आप ग्रंथ पढ़ोगे या जो भी चीज़ें लिखी गई उस समय के जो भी चीज़ें थी, वो सारे इतिहास लेखन के कार्य की जो मेन कॉन्सेप्ट था ना, आइडियोलॉजी कॉन्सेप्ट, जो धारणा थी, वो ये थी कि जो भी घटनाएं घटित हो रही है ना भैया, वो मानवीय नहीं है, वो मानवीय क्रियाओं के परिणाम ना होकर वो देवीय इच्छा के परिणाम है। भैया भगवान चाहते थे ऐसा हो इसलिए हुआ, गॉड चाहते थे कि ऐसा हो इसलिए हुआ, ये करके यहाँ पे इसको प्रस्तुत किया गया, ठीक है, उसका परिणाम मानकर यहाँ पे लिखा गया, ठीक है। सबसे मेन चीज़ आज के समय में हम तो काल्पनिकता बोल सकते हैं, राम जी को काल्पनिकता बोला जाता है, बाकी चीज़ें बोली जाती है, बट अगर आप ईसाई इतिहास लेखन को देखोगे यूरोप के अंदर में इतना, जबकि आज के समय में यूरोप को कंपेयर करते हैं कि वो कितना विकसित देश है, तो उस टाइम पीरियड के <laughs> अंदर में भी इसे इस तरीके से प्रस्तुत किया गया। मध्यकालीन इतिहास लेखन में यूनानी और रोमन परंपराओं का प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। मध्यकालीन अगर आप इतिहास लेखन के अंदर में बात करोगे तो यूनानी लेखन के अंदर में, रोमन लेखन के अंदर में किस तरह से क्या प्रभाव था, इसको हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। मध्यकालीन इतिहासकारों के द्वारा में इतिहास के अंदर में जो ईश्वर कृति थी, जो ईश्वर की रचनाएं थी, वो किस प्रकार से क्या चीज़ें थी, किस तरह से एक्सेप्ट किया गया, ये चीज़ें यहाँ पे पता चलती। और इतिहासकारों का यह सोचना कि ऐतिहासिक घटनाएं वो घटित होती हैं, वो पूर्व निर्धारित है। अब यहाँ पे जो इतिहासकार थे ना, सबसे पहले तो देखो हिस्ट्री के अंदर में जो आपका बुक है MHI-03, जब आप स्टार्टिंग के कुछ चैप्टर पढ़ोगे ना तो वहाँ पे बताया गया है कि इतिहास लेखन कैसे किया जाता है। इतिहास लेखन के अंदर में अलग अलग स्टेप्स होते हैं, कारण कार्य विधि, कि कोई भी घटना घट रही है तो उसके पीछे कोई ना कोई रीजन होगा, ठीक है, और किस तरीके से प्रस्तुत करना है, इतिहास किस तरह से लिखा जाना है। तो सबसे पहले मेन होता है ना कि आपको कभी से भी ना पूर्व निर्धारण करके नहीं चलना कि ये चीज़ ऐसा है, ये बंदा चोर है, पहले से ही मान के नहीं चलना होता है। जो तथ्य है ना, तथ्य को सही तरीके से प्रस्तुत करना, बायस्ड होकर नहीं लिखना, ये मेन चीज होता है। पर ईसाई इतिहास लेखन के अंदर में आपको बायस्ड लोग दिखेंगे, बायस्ड विचारधारा दिखेगा, और उनकी जो सोच है ना पूर्व निर्धारित है, उसके आधार पर लिखा गया कि जो भी घटना घट रही है ना भैया पहले से ही तय थी, <laughs> ऐसा ही होना था, भगवान चाहते थे तभी तो हुआ, ईसा मसीह चाहते थे तभी तो ऐसा हुआ, इस तरीके से उसको लिखा जाने लगा, जो एक सही इतिहासकार का ना लक्षण नहीं होते हैं, ठीक है, गुण नहीं होते हैं, ये माना जाता है। आपका जो बुक है ना MHI-03 बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, बहुत सारी लर्निंग आपको मिलेंगी। अगर आप आगे सोच रहे हो कि मैं कैरी फॉरवर्ड करूँ करूँ इतिहास के अंदर में, इतिहास के अंदर में करियर बनाऊँ, तो उसके लिए MHI-03 को आपको समझना पड़ेगा डिटेल में कि किस इतिहासकार ने क्या लिखा, उसके लिखने का तरीका क्या था, ठीक है, उसकी धारणा क्या थी, कॉन्सेप्ट ऑफ राइटिंग क्या था, सेंटर ऑफ पॉइंट क्या था राइटिंग का, ये आपको समझना पड़ेगा। और उसके इर्द गिर्द किस तरीके से की घटना घटती है, किस तरह से वो कालक्रम को कवर करता है, वो समझोगे, उसके बाद आप जाकर इतिहास लेखन के अंदर में अपना करियर बना सकते हो, ठीक है। ये चीज़ आपको इस बुक के अंदर में पढ़ने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे कहा जाता है कि उन घटनाओं के अलावा मनुष्य के हस्तक्षेप का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। देखो भैया, घटना सारे पूर्व निर्धारित है, तो मनुष्य क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा उसका कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा उस घटना के ऊपर में, ये बोला जाने लगा।
यदि मनुष्य इसे बदलना या रोकना चाहे तो वो असंभव है, ये माना गया। यदि मनुष्य इसके विरुद्ध जाता है, उसके खिलाफ जाता है, तो इसका अर्थ यह हुआ कि वह इतिहास लेखन के विकास का कोई योगदान नहीं चाहता। अगर मान लो आपको पता है कि भैया ये भूकंप आने वाला है और आप ये मान के चलो कि दैवीय शक्ति है, आप उसको रोक सकते हो, मनुष्य चाहे तो रोक सकता है या कुछ भी है, तो ये माना जाने लगा कि भैया जो अगर चाहते हो ना कि आप रोक रहे हो तो मतलब ये है कि आप ना विकास के अंदर में योगदान देना नहीं चाहते, आप विकास नहीं करना चाहते। आज के समय का कॉन्सेप्ट भी यही है कि अगर आप मोदी को वोट नहीं दे रहे हो, राहुल गांधी को चुन रहे हो, तो मतलब आप विकास नहीं करना चाहते, ठीक है। तो ये भी एक कॉन्सेप्ट है, दिल में मत लेना अगर कोई कांग्रेस सपोर्टर है तो, बट ये चीज़ें इस तरीके से यहाँ पे दिखाई जा रही है। मध्य युग में पादरियों द्वारा जो रचनाएं लिखी गई उसमें देवीय विचार को गौरवपूर्ण स्थान प्रदान किया गया। जो भी देवीय विचार थे कि भैया भगवान ऐसा कर रहा है, गॉड ऐसा कर रहा है, गॉड इज ग्रेट, ठीक है, तो इस तरीके से उसको गौरवपूर्ण स्थान प्रदान किया गया। किसके द्वारा? तो जो मध्यकालीन के अंदर में पादरियों के द्वारा जो रचनाएं लिखी जानी, क्योंकि पादरी पंडित है तो वो तो उसको ही गुणगान करेगा ना, तो उस तरीके से वहां पे दिखाया गया, एक्सप्लेन किया गया। कॉलिंगवुड यहाँ पे मानते हैं कि देवी इतिहास में, देवी इतिहास में इतिहास का जो संदर्भ है इस तरह से किया जाता है कि मानो वह भगवान द्वारा लिखे गए एक नाटक। जब आप देवी इतिहास के बारे में बात करते हो तो कोई भी घटना को कवर करते हो, कोई भी इंसिडेंट को कवर करते हो, तो इस तरीके से कवर करने की कोशिश की गई कि वह भगवान द्वारा लिखा गया है, वो एक नाटक है, भगवान ने उसको प्रस्तुत किया है, जो भी चीज़ें हो रही है सब वहम है, सब भगवान करवा रहे हैं। तो इस तरीके से कॉलिंगवुड का यहाँ पे मानना था। वो भी एक ऐसी नाटक जिसका पा, कोई पात्र लेखन प्रिय पात्रों में से नहीं है, ठीक है, लेखक का प्रिय पात्र नहीं है भैया, लेखक ने कोई किसी के ऊपर नहीं कि भैया ये वाला जो कैरेक्टर है ना, ये कैरेक्टर मेरा फेवरेट है, इसको लिखो, इसको सही तरीके से, ऐसा नहीं। यहाँ पे ये माना गया कि भैया जो भी घटना घट लिख रहे हो ना आप, जो भी चीजें कर रहे हो ना, ये सारा भगवान ने पहले से रचित था, भगवान को पहले से ही पता था, तो यहाँ पे राइटर का कोई रोल नहीं होना चाहिए, ये माना गया। मध्यकाल में इतिहासकारों को जो लेखन कार्य थे उसके दौरान असुविधाएं भी झेलनी पड़ी। किस तरह की असुविधाएं झेलनी पड़ी कि मध्यकाल के अंतिम समय में रोमन सभ्यता का पतन हो चुका था। अब देखो जो जिस टाइम पीरियड पे सारी चीज़ चल, चल रही थी तो रोमन सभ्यता का उस टाइम पे अंत हो चुका था। इसके पश्चात पश्चात क्या देखा गया, रोम के अंदर में हिंसा जैसी स्थिति उत्पन्न हो चुकी थी, जिसके कारण जब प्रॉपर जो साहित्य थे ना, जो जहाँ से सोर्स ऑफ मटेरियल जहाँ से आप उठा सकते हो कि ये चीज़ें इस तरीके से लेनी है, इस तरीके से लिखा जाना है, वो नहीं था। जिसके कारण से भी यहाँ पे ये देखा गया कि जो पूरी रचनाएं थी ना, जो भी इतिहास लेखन था, वो पूरी दैवीय शक्ति के आधार पर चलने लगी थी, ठीक है। मध्यकालीन इतिहासकारों द्वारा लेखन के लेखन को आधार बनाने के लिए कोई स्रोत उपलब्ध नहीं था, कोई सोर्स ऑफ मटेरियल उपलब्ध नहीं था जिसके बेसिस पे वो लिख सके, जिसके कारण से भी यहाँ पे माना जाता है कि ये उनको असुविधाएं वो झेलनी पड़ी लेखन कार्य के अंदर में। अब आपके पास सोर्स ऑफ मटेरियल नहीं है, आपको मान लो बोल दिया जाए कि जाओ किसी जगह पे आप उसके बारे में पता करके आओ, वहाँ पे कोई बंदा नहीं है, ना बंदे की जात है, ना कोई गूगल पे मिल रहा है, ना कुछ मिल रहा है, ठीक है, तो आप उसके बारे में क्या बताओगे, ठीक है, किस तरीके से बताओगे? तो कुछ भी जो मन में आया भैया, जो मान लिया आपका जो आइडियोलॉजी ऑफ थिंकिंग है उसके हिसाब से आपने बता दिया कि ये चीज़ें ऐसी रही होंगी, ये चीज़ें इस तरह से चली होंगी। तो सेम चीज़ यहाँ पे माना गया कॉलिंगवुड के द्वारा में कि जो मध्यकाल के अंदर में जो इतिहास लेखन के कार्य किया जा रहा था उस समय पर उनको असुविधाएं झेलनी पड़ रही होंगी। साथ साथ में रीजन क्या था असुविधाएं झेलने का कि रोमन सभ्यता का पतन हो चुका था, रोम के अंदर में हिंसा जैसी स्थिति उत्पन्न थी, जितने भी साहित्यिक स्रोत थे वो नष्ट हो चुके थे, साहित्यिक आधार कुछ नहीं बचा था जिसके कारण से उस पर, जिसके बेसिस पे वो लिख सके, जिसके कारण से जितनी भी चीजें लिखी गई उस समय पे दैवीय आधार मानकर लिखा जाने लगा। ठीक है, तो ये चीजें यहाँ पे आ जाती हैं। इस तरह लेखन के क्षेत्र में शून्य जैसी स्थिति ही निर्मित हो गई। जो भी लिखा गया ना, एक तरह से एंड ऑफ द कॉन्सेप्ट आप ये लेके चलोगे, समझोगे आज के हिसाब से, तो शून्य ही था। आपने जो भी लिखा वो मनगढ़ंत लिखा, तो सब कुछ शून्य ही माना गया। इसका फायदा पादरियों ने उठाया। पादरियों ने क्या उठाया कि परिणाम स्वरूप पादरियों ने लेखन पर जो अपना प्रभुत्व जमा लिया। अब देखो, कोई लिखने वाला नहीं है, कोई सोर्स ऑफ मटेरियल नहीं है, लोगों के पास में कोई नॉलेज नहीं है, तो उसके कारण से क्या हुआ, पादरियों ने इस पर अपना प्रभुत्व जमाया। उन्होंने अपने हिसाब से रचनाएं स्टार्ट करी और उन रचनाओं के अंदर में धार्मिक जो हित थी उसकी प्रधानता दी गई। चूंकि ये पादरी ज़्यादा शिक्षित नहीं थे, इसलिए उन्होंने कई जगहों पर तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर पेश किया, जिसके वजह से उस समय के जो उच्च कोटि साहित्य की रचना में कमी आने लगी। अब देखो, नॉर्मल सी बात यह है कि किसी चीज़ के बारे में आपको जानकारी नहीं है और जिस व्यक्ति को जानकारी है, जो भी जानकारी के सोर्स थे वो मिट चुके हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आपको पता ही नहीं है किसी चीज़ के बारे में। अब पूरा चीज़, पूरी जो डिपेंडेंसी है ना बाकी लोगों की, वो आपसे आ जाएगी कि आप किस तरीके से उसको प्रेजेंट करते हो। ठीक है, किस तरीके से प्रेजेंट करते हो। आप मन गढ़ंत कहानी बता बना करना किसी भी को भगवान बना दो। ठीक है, अभी मैं कुछ समय पहले ट्विटर पे ऐसी पोस्ट पढ़ रहा था, तो बहुत सारे लोग अंबेडकर को, पेरियार को पूजा कर रहे हैं कि पेर पूजा। भैया आप उनके कॉन्सेप्ट को समझो, कॉन्सेप्ट को पढ़ो, उनके कॉन्सेप्ट की पूजा करो। ठीक है, कि ये चीज़ें उसको भगवान मानकर मंदिर में बैठा देना, मंदिर में आप अगरबत्ती दिखाने लगा, दैट इज नॉट करेक्ट. ठीक है, भगवान अलग है, वो चीज़ें अलग है। आप अंबेडकर जी की विचारधारा को, उनको आइडियोलॉजीज को उनको एक्सेप्ट कर सकते हो, उनकी आइडियोलॉजी किस तरीके से थी, उनकी नॉलेज ऑफ थिंकिंग किस प्रकार की थी, ठीक है, किस तरह का एजुकेशन था, उसको एडमायर कर सकते हो। पेरियार की जो चीज़ें उसको एडमायर कर सकते हो, पर उनको भगवान की तरह पूजा जाने लगा, उनके मंदिर बनाए जाने लग, लगना ये अलग है। ठीक है, तो वो दोनों चीज़ें अलग आती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ना लोगों के ऊपर में, अब जैसे जो व्यक्ति उसको बता रहा है, अगर वो आने वाली पीढ़ी को उस तरीके से करने लगे, वो पढ़ा लिखा तो है नहीं व्यक्ति अगर इस तरह से कर रहा है तो, ठीक है, तो क्या होगा, लोगों के मन में वही आ जाएगा, वही घर करेगा, वही बन जाएगा। ठीक है, और उसके पीछे ना लाखों की संख्या में लोग चलना शुरू कर देंगे। तो सेम चीज़ यहाँ पे देखा जाने लगा कि जब इतिहास लेखन के अंदर में शून्य जैसी स्थिति थी, तो पादरियों ने देखा भैया ये तो मौका अच्छा है, किसी को कुछ पता ही नहीं है, सारे तो खत्म लोग हैं, तो चलो यहाँ से अपना स्टार्ट करते हैं। उनको खुद नहीं आता था कुछ भी, तो पादरियों ने क्या किया, वहाँ पे लेखन कार्य स्टार्ट किया और लेखन कार्य के अंदर में अपना प्रभुत्व जमा लिया, पूरा एकदम मोनोपोली कायम किया। उसके अंदर में उन्होंने धार्मिक हितों के आधार पर ना कि भैया आप ये नहीं करोगे तो ये होगा, ठीक है, इस कर्मकांड के अंदर में ये लिखा गया, अगर आप ये नहीं करोगे तो भगवान आपको ये करेगा। ठीक है, तो ऐसा नहीं है, आप जैसे आज आप भारत में रहते हो ना, तो आप हिंदू धर्म के अंदर में देखते होगे कि हिंदू धर्म के अंदर में ये लिखा गया है कि ये वाली प्रथा खराब थी, ये वाली अच्छा था, इस तरह से ये चीज़ें गलत है, ऐसा क्यों हो रहा है। ये भी कहीं ना कहीं इसी तरह की चीज़ों के असर देखा जाता है। ठीक है, और आप सिर्फ एक नज़रिया देखते हो, अगर आप इस्लाम धर्म के अंदर में देखोगे, क्रिश्चियन धर्म के अंदर में देखोगे, ठीक है, जहाँ पे आप देखोगे ना, जहाँ पे क्रिश्चियन धर्म के अंदर में रेवोल्यूशन का कार्य शुरू हुआ, ठीक है, कि किस तरह से ना पूरा एकदम अलग रेवोल्यूशन का जो दौर शुरू हुआ, किस तरीके से चीज़ें आई, ठीक है, तो वो सारा आपको समझ में आएगा कि क्या कमी थी क्रिश्चियन धर्म के अंदर में, किस तरह से लोगों का जो क्रिश्चियन धर्म का बोलबाला था, ठीक है, अंधभक्ति जो को होता है ना, किस तरह से बढ़ गया था।
क्रिश्चियन धर्म के अंदर में भी वो चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी। तो बहुत सारी चीज़ें कॉन्सेप्ट ऐसी ला, ला दी गई थी जो धार्मिक हितों के आधार पर बनाई गई थी कि आप ये करोगे तो ये होगा, ठीक है, ऐसा करोगे तो ये होगा। चर्च का जो अधिकार था ना वो सर्वोपरि माना जाने लगा, ठीक है, राजा से भी बढ़कर ऊपर दिया जाने लगा। तो इस तरह से सारी चीज़ें यहाँ पे आती है जो हर एक धर्म के अंदर में, हर एक चीज़ों के अंदर में आपको देखने के लिए मिलता है। किसी धर्म को अच्छा या बुरा कहने की जरूरत नहीं है, आपको समझने की जरूरत है, किसी की आइडियोलॉजी को समझो, ठीक है, उसको अपनाओ अपनी डेली लाइफ के अंदर में, ठीक है, उसको पूजा करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आइडियोलॉजी मतलब किसी व्यक्ति की आइडियोलॉजी की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे भगवान की बात ही नहीं, अलग ही है, ठीक है, व्यक्ति की आइडियोलॉजी की बात कर रहा हूँ। जैसे मोदी जी हैं, कुछ बोल रहे हैं अगर, या फिर आ, सबसे बड़ा एग्जाम्पल अगर मैं लेके चलूँ तो आज के समय में आप देखोगे डॉक्टर एस जयशंकर, ठीक है, काफ़ी जो विदेश मंत्री हमारे हैं, उनकी आइडियोलॉजी बहुत डिफरेंट, ठीक है, जितने भी विदेश मंत्री हुए अभी तक या उनका जो बोलने का तरीका है, रिप्लाई ऑफ मोड जो है, किस तरीके से रिप्लाई करते हैं, बहुत डिफरेंट है। अब मैं उनका फ़ैन हूँ कि हाँ भैया ये चीज़ ऐसा ऐसा ऐसा, फ़ैन होने के कारण से अब मैं उनका ना पूजा करना शुरू कर दूँ। पूजा मतलब उनकी आइडियोलॉजी को मैं अपना सकता हूँ, उनकी आइडियोलॉजी की तरह उनके एजुकेशन को उनको फॉलो अप कर सकता हूँ, पर पूजा करने का मतलब थोड़ा ना कि उनके नाम से एक मंदिर बना दिया, उनको बैठा दिया, ऐसा नहीं होगा ना, तो वो चीज़ें गलत हो जाती हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पे आती हैं। मध्यकालीन इतिहास लेखन में जो ऐसे इतिहासकार हुए उन्होंने धर्मनिरपेक्ष साहित्य की रचना की, ठीक है। अब मध्यकालीन धर्मनिरपेक्ष मतलब जहाँ पे धर्म को आधार पूरा बनाकर इस तरीके से लिखा गया। ऐसे इतिहासकारों के जो देखोगे आप तो बेडे, डी वैली, वेले हार्डन, सीरे जॉइलिन जॉइन जॉइन विले, फिलिप दी कामिंस आदि नाम आते हैं। ये कुछ इतिहासकार रहे जिन्होंने धर्मनिरपेक्षता के आधार पर रचना शुरुआत करी मध्यकालीन इतिहास लेखन। उन्होंने उस समय पे के राजनीतिक, सांस्कृतिक और आर्थिक युद्धों के जैसे क्षेत्रों के ऊपर में भी लेखन कार्य किया। जो उस समय की जो स्थिति ना, करंट स्थिति थी राजनीतिक आधार पर, सांस्कृतिक आधार पर, धार्मिक आधार पर, युद्ध जैसी जो स्थिति हो रही थी उन क्षेत्रों के अंदर में भी लेखन कार्य किया। पहले के जो राइटिंग का जो सेंटर ऑफ पॉइंट था ना, वो सिर्फ ईसा मसीह और बाइबल धर्म था, उसके इर्द गिर्द ही घूमता था, चर्च के इर्द गिर्द ही रिटर्न राइटिंग घूमती थी, इतिहास लेखन घूमता था। पर यहाँ पे धीरे धीरे समय के अंदर में परिवर्तन के साथ में कुछ नए इतिहासकार आते हैं, उन्होंने इनका जो लेखन का जो मोड़ था वो अलग तरफ मोड़ा, जिससे लोगों को बाकी चीज़ों का भी नॉलेज हो सके, ठीक है। अब आगे हम बात करें तो बेडे बेडे जो एक इतिहासकार थे, उन्होंने कहा कि धार्मिक मध्यकालीन इतिहास लेखन के अंदर में जो योगदान दिया उन्होंने, उसको कभी भुलाया नहीं जा सकता। उसने देवी शक्ति से अलग हटकर समय या काल को महत्व दिया। कोई भी घटना देवी शक्ति के अंतर्गत नहीं घटती, एक समय किस तरह से निर्धारित करती है, किस तरह से चीजें घटती हैं, समय और काल को उन्होंने इंपॉर्टेंस देके चला। ईसा सन की शुरुआत करने वाला यह पहला इतिहासकार, ईसा मसीह का जो सन की शुरुआत है ना, कि एक ईसा दो ईसा करके जो चल रहा है, 2024 आ गया, ठीक है, तो इसकी शुरुआत किसने करी थी, तो बेड़े ने करी थी। ईसा सन की जो उद्भव है, यूरोपीय इतिहास लेखन की क्रमबद्धता की तारतम्यता की शुरुआत की गई। किस तरीके से ना मतलब इतिहास लेखन के अंदर में क्रमबद्ध तरीके से लिखा जा सके, एक डेट ऑफ सीक्वेंस। अगर आप ना अरब इतिहासकारों को पढ़ोगे, भारतीय इतिहासकारों को पढ़ोगे, तो आपको ये समझ में आएगा कि भारतीय इतिहासकारों को लेकर अरब इतिहासकार बोलते हैं कि भारतीयों के पास जो भी स्टोरी है ना, जो भी घटनाएं हैं इतिहास की, वो सारी स्टोरी फॉर्म में, ठीक है, उनके कोई क्रमबद्ध तरीका नहीं है, डेट तारीख नहीं पता उन्हें कि किस घटना में घटी, कौन से समय में घटी। उसका सबसे बड़ा रीज़न क्या है कि हमारे पास ना तारतम्यता नहीं देखने के लिए मिलती है, हमारे पास डेट ऑफ सीक्वेंस नहीं है किसी भी घटना को लेकर, जिसके कारण से चीज़ें कही जाती हैं। और इसी को देखते हुए बेड ने क्या किया, सबसे पहले डेट फॉर्म किया कि भैया अगर कोई घटना घटी है तो किस टाइम पीरियड के अंदर में घटी, कैसे पता चलेगा। तो उसके लिए एग्जैक्ट डेट होना चाहिए कि 2014 के अंदर में मोदी जी प्रधानमंत्री बने, ठीक है, 2023 के अंदर में दोबारा, 2024 में दोबारा बनेंगे, तिबारा बनेंगे, तो एक डेट होना चाहिए ना प्रॉपर। तो उन्होंने ईसा मसीह के जन्म को सन एक माना, ठीक है, कि एक यहाँ से हो गया, इससे पहले का जी वापस से उल्टे साइड में चलेगा, एक दो तीन चार इधर, और इधर से सीधे की साइड में चलेगा एक दो तीन चार। तो इस तरीके से सेंटर ऑफ पॉइंट यहाँ पे ईसा मसीह के जन्म को मानकर इन्होंने लेखन कार्य स्टार्ट किया, जो डेट की शुरुआत मानी जाती है। और इसी डेट के थ्रू वो कालक्रम को क्रमबद्ध कर पाते हैं कि इस टाइम पीरियड के अंदर में घटना घटी, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे की जाती है। बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी के अंदर में अरस्तु ने एक बार फिर से समय को महत्व दिया कि भैया टाइम का इंपॉर्टेंस है, उसे देवीय संरचनाओं से ऊपर माना कि किस तरह से कौन सा डेट फ्रेम के अंदर में घटना घट रही है, उसको यहाँ पे सर्वोपरि मानकर चलते हैं अरस्तु के द्वारा। ईसाई इतिहास लेखन पर ईसाई धर्म का जो प्रबल प्रभाव आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है, ईसाई धर्म का बोलबाला तो, तो मैंने स्टार्टिंग से आपको बता रहा हूँ। यूनानी लोगों के ईसाई इतिहास लेखन में यहूदी स्वयं अपने द्वारा लिखे गए इतिहास लेखन से ज़्यादा अच्छा मानते थे। अब आपस में भी कॉन्फ्लिक्ट आपको देखने के लिए मिलेगा, जैसे यहूदी लोग थे वो बोलते थे कि यार हमने अच्छा लिखा है, बाकी जो इतिहासकार थे उनका वो मानना था कि हमने अच्छा लिखा है। ईसाई इतिहास लेखन को कहना था कि मूर्ति पूजकों या यूनानियों द्वारा लेखन जो कार्य किया गया है वो दुष्टों द्वारा लिखा गया, ठीक है। अगर किसी और धर्म के लोगों के द्वारा ईसाई धर्म के बारे में लिखा गया, कुछ और क्या कहा गया, जो मूर्ति पूजक थे या यूनानी थे उनके तो उन, उसके लिए माना गया कि वो दुष्ट लोग हैं, उन दुष्टों के द्वारा ये चीज़ें लिखी गई। ऐसा कहकर ईसाई इतिहास लेखकों के द्वारा उसे नकारा गया कि उसको हम नहीं मान सकते, उसको ओल्ड टेस्टामेंट मा, मानकर चला गया, ओल्ड टेस्टामेंट मानकर चला गया और उसे गौरवपूर्ण स्थान प्रदान नहीं किया गया, ठीक है, उसको नकारा गया, उसको एक्सेप्ट करने से मना किया गया। यूनानियों के इतना खिलाफ होने के बावजूद ईसाई इतिहास लेखन पर इसका प्रभाव आपको देखने के लिए मिल जाता है कि यूनानी के द्वारा किस तरह का लेखन कार्य किया गया, किस तरह से उसका इम्पैक्ट आपको देखने के लिए ईसाई इतिहास लेखन के अंदर में मिलता है। आगे हम बात करें तो संत ऑगस्टाइन ने अपनी पुस्तक city of God, city of the God और सिटी ऑफ सेनेट में ये वर्णन किया कि वह यह लड़ाई जो है मूर्ति पूजकों और ईसाई के बीच की है, इसमें विजय जो है ईसाइयों को मिलनी और मूर्ति पूजकों का विनाश हो जाएगा, ये मानना था। मध्यकालीन इतिहास लेखन की जो सुरक्षित रखने के लिए जो नए आयाम थे उनको ढूंढने में इतिहासकारों का काफ़ी ज़्यादा योगदान माना जाता है। मध्यकालीन इतिहास के विषय में जानकारी इन्हीं इतिहासकारों के माध्यम से प्राप्त होती है।
इसके अभाव में आधुनिक इतिहास लेखन असंभव हो जाता है, ये माना जाता है। देखो अब एक ना जैसे एक पूरा सिलसिला चलता है जहाँ पे जो व्यक्ति जिस धर्म का था, अगर वो व्यक्ति अपने धर्म के बारे में कुछ भी लिख रहा है तो ओके है। यहाँ पे अगर मैं करंट एग्जांपल दूँ ना तो आपको जाकिर नाइक के बारे में पता होगा, उन्होंने मोहम्मद प्रॉफिट के बारे में कुछ बोला था, ठीक है, किसी वीडियो के अंदर में, और वो फैक्ट वाइज सही भी है, अगर आप पढ़ रहे हो, गूगल कर रहे हो या बाकी चीज़ें भी देखोगे तो फैक्ट वाइज सही भी है, बट वो अगर वो अपने धर्म का व्यक्ति होकर अपने धर्म के बारे में कुछ बोल रहा है तो एक्सेप्ट किया जाता है, ठीक है, यहाँ पे किया गया। पर अगर किसी और धर्म का व्यक्ति आकर वही फैक्ट को रिपीट करे तो वो गलत हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ सेम यहाँ पे कहा गया, ठीक है। तो यहाँ पे सेंट अगस्टाइन के बारे में हमने ऑलरेडी एक बायोग्राफी में कवर कर रखा है, बहुत गजब बायोग्राफी रही है, अगर आपने नहीं देखा तो सेंट अगस्टाइन की बायोग्राफी जरूर देखें, The E Nub के ऊपर मिल जाएगी आपको। जिनकी जो दो पुस्तक थी, सिटी ऑफ गॉड और सिटी ऑफ द सीनेट करके, ठीक है, उसके अंदर में वर्णन किया गया कि अगर मूर्ति पूजक या ईसाई के बीच क्या अगर हम बात करो, ठीक है, तो वो विनाश हो जाएगा अगर वो ईसाई धर्म के बारे में लिख रहे हैं, ठीक है। इसमें विजय जो होगी ना, अगर लड़ाई हो रही है कभी या इन चीज़ें कभी डिबेट हो रहा है, कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, तो उसमें ईसाइयों को विजय मिलेगी, मूर्ति मूर्ति पूजकों का विनाश हो जाएगा, ये माना जाना, ठीक है। वो मूर्ति पूजकों से नफरत करते थे, इस तरीके से यहाँ पे दिखाया जाता है, ठीक है। वो बोलते हैं कि ईसाई लेखन को सुरक्षित रखने के लिए नए आयाम को ढूंढना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, किस तरीके से हम उसको बढ़ा बढ़ा सकते हैं, ये चीज़ें देखा जाने लगा। और ये सब नहीं होता ना तो शायद आधुनिक इतिहास लेखन की शुरुआत भी नहीं हो पाती, ये भी माना जाता है। तो यहाँ पे जो आज का हमारा लेसन था, लेसन नंबर एट पार्ट वन खत्म होता है, एंड होता है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। और काफ़ी लॉन्ग टाइम के बाद हमारी वीडियो आ रही है, इसका मेन रीज़न ये है कि we are facing some problems, technical problem, financial problem, we are not able to make videos, ठीक है। तो आप सभी स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप कैपेबल हैं, अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमें इन नंबरों पे पे कर सकते हैं। जो भी आप सपोर्ट करेंगे it I will accept it, ठीक है। और स्कैन करके भी यहाँ पे पे कर सकते हैं। तो आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक पहुँचाएँ, जिससे वो भी हमारी मदद कर सके और हमारी वीडियो से अपने एग्जाम के लिए बेनिफिट उठा सके, अपने एग्जाम की तैयारी कर सके अच्छे नंबर। अगर आपके माइंड में कोई डाउट हो, कोई कन्फ्यूजन हो, तो आप क्वेश्चन रेज करके कमेंट बॉक्स में अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। इवन हमारे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक के साथ में भी जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स दिए हुए हैं, वहाँ से डायरेक्टली आप अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं, मैं मिलता हूँ अगले वीडियो के अंदर में। Bye, take care.